तो दोस्तों, हमारे पास आ चुका है CosmicByte Equinox Quasar wireless gamepad और इस वीडियो में हम इसकी अनबॉक्सिंग करेंगे और हम इसको एंड्रॉयड फ़ोन, एंड्रॉयड टीवी और विंडोज़ पीसी के साथ चेक करेंगे ये किस किस डिवाइस के साथ वर्क करता है। इस वीडियो के अंदर हम इसको मोटोरोला टीवी वाले gamepad और Livetech GPW01 wireless gamepad के साथ compare करेंगे और हम देखेंगे किसकी बिल्ड क्वालिटी सबसे अच्छी है। दोस्तों, मेरा नाम है गौरव, आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल Indian Tech Tube. तो अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि आपकी नोटिफिकेशन मिस ना हो। और आप हमें हमारे सोशल मीडिया हैंडल्स पर भी फॉलो कर सकते हैं और टेलीग्राम ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हैं, जिनका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो ये है CosmicByte Equinox Quasar controller का बॉक्स और यहाँ पर इसके कुछ फीचर्स लिखे हुए हैं और यहाँ पर सारे बटन्स की डिटेल है और यहाँ पर भी इसकी कुछ स्पेसिफिकेशंस मेंशन्ड हैं। तो चलिए हम इसको जल्दी से unbox कर लेते हैं। और यहाँ पर सबसे पहले है एक डी पैड। एक्चुअली ये डी पैड स्वैपेबल है, आप इस वाले को निकाल के ये वाला लगा सकते हैं और इस वीडियो में हम आगे देखेंगे कि हम इसको कैसे चेंज कर सकते हैं। और इसके साथ हमें मिलती है एक यूज़र मैनुअल, तो आप इसको यूज़ करने से पहले इसको ज़रूर पढ़ें। और इसके अंदर हमें मिलती है एक type A to type C USB cable. तो ये बहुत अच्छी चीज़ है कि इसके अंदर टाइप सी पोर्ट आता है, आपको एक एक्स्ट्रा केबल रखने की ज़रूरत नहीं है, आप अपने फ़ोन वाले चार्जर से ही चार्ज कर सकते हैं। तो चलिए हम इसको ओपन करते हैं और यहाँ पर है एक डोंगल और हम इस डोंगल को टीवी, फ़ोन या फिर पीसी के अंदर लगा सकते हैं और gamepad को यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए इसको हम वापस से बंद कर देते हैं और आप यहाँ पर देख सकते हैं X A B Y buttons backlit हैं और होम का बटन भी बैकलिट है। जब ये gamepad ऑफ होता है X A B Y buttons थोड़े से टिंटेड हैं और ये काफ़ी प्रीमियम लुक देते हैं। और इस gamepad के अंदर जो बटन्स की साउंड है वो काफ़ी कम है और बटन्स काफ़ी स्मूथ हैं। इसका डी पैड मुझे काफ़ी पसंद आया, इसकी शेप बहुत अच्छी है और ये यूज़ करने में भी काफ़ी इजी है। लेकिन अगर आपको ये पसंद नहीं आता है तो आप इसको निकाल के नॉर्मल वाला भी लगा सकते हैं। इसकी एल और आर की इसके अंदर जो साउंड है वो काफ़ी कम है और इसके अंदर Macro Buttons भी आते हैं, तो आप इनका भी यूज़ कर सकते हैं।
और जैसे ही हम इसको ऑन करते हैं, इसकी कीज की बैकलाइट ऑन हो जाती है। तो चलिए हम इसके बराबर में रखते हैं Livetech GPW01 wireless gamepad और motorola gamepad. तो आप देख सकते हैं तीनों एक फ्रेम में कैसे लग रहे हैं, कौन सा लुक वाइज बेटर है। Livetech GPW01 wireless gamepad के अंदर बटन्स की क्लिक साउंड सबसे ज़्यादा है और बटन्स थोड़े से लूज भी हैं। Motorola वाले gamepad के अंदर बटन्स की साउंड थोड़ी सी कम है और इसकी फिट एंड फिनिश Livetech से थोड़ी सी बेटर है। लेकिन CosmicByte Equinox Quasar wireless gamepad की जो फिट एंड फिनिश है वो इन सारे गेम पैड में सबसे बेटर है और इसके बटन्स में साउंड भी सबसे कम है और इसके बटन्स काफ़ी स्मूथ हैं। तो चलिए हम देखते हैं हम इसका डी पैड कैसे चेंज कर सकते हैं। और जब हम इसको वापस लगाएंगे तो इस तरह से क्लिक साउंड आएगी। फ़ोन के साथ इसको यूज़ करने के लिए आपको OTG adapter की ज़रूरत पड़ेगी। चलिए हम इस डोंगल को एक OTG adapter के अंदर लगा के अपने फ़ोन के अंदर लगाते हैं और हम देखते हैं ये कैसा परफॉर्म करता है। चलिए हम gamepad ऑन करते हैं और तुरंत ये कनेक्ट हो गया है और आप देख सकते हैं यहाँ पर ए और बी भी अपना वर्क कर रहे हैं। हम बी से बैक कर सकते हैं। दोस्तों, एंड्रॉयड टीवी के अंदर ये काफ़ी अच्छे से वर्क कर रहा है, आप सारे गेम्स खेल सकते हैं और विंडोज़ के अंदर भी इसका रिस्पॉन्स काफ़ी अच्छा है। मैंने GTA 5 खेल के देखा है और मुझे काफ़ी अच्छा लगा। तो अगर आपको ये परचेज़ करना है तो इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि आपकी नोटिफिकेशन मिस ना हो।